राज्य सरकार 7वें चरण के तहत शिक्षकों की नियुक्ति आयोग के माध्यम से करेगी। नियुक्ति को लेकर तैयारियों की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। आपको बता दें कि नई नियुक्ति नई नियमावली के आधार पर की जाएगी। 7वें चरण के तहत तकरीबन सवा दो लाख शिक्षक बहाल किए जाएंगे। इनमें से अस्सी हजार प्रारंभिक जबकि शेष शिक्षक माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालयों में नियुक्ति किए जाएंगे। शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने शुक्रवार को खुद ट्वीट करके 7वें चरण की बहाली प्रक्रिया जल्द आरंभ होने की जानकारी दी है। आपको बता दें कि सरकार शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में बड़ा बदलाव करने जा रही है। शिक्षक नियोजन का अधिकार पंचायतों व नगर निकायों से वापस लिया जाएगा। पुरानी शिक्षक नियुक्ति नियमावली के तहत 9,222 नियोजन इकाइयां थी, जबकि प्रस्तावित नियमावली में नियोजन इकाइयों की संख्या जिलों की संख्या के बराबर अर्थात अड़तीस रह जाएगी। अब अभ्यर्थियों को केवल एक आवेदन करना होगा, जबकि पहले एक अभ्यर्थी कई नियोजन इकाइयों में आवेदन करने को मजबूर होता था। बता दें कि शिक्षक संगठनों तथा अभ्यर्थियों ने सरकार से इस संबंध में गुहार लगाई थी। शिक्षक नियुक्ति नियमावली साल 2020 में कई बड़े बदलाव करते हुए शिक्षक नियुक्ति नियमावली बनाई जा रही है। इसे मंजूरी के लिए शीघ्र कैबिनेट में भी भेजा जाएगा। इसी के आधार पर 7वें चरण की भर्ती की जाएगी। बता दें आपको कि मेधा सूची कैसे बनेगी वो बताते हैं। पुरानी नियमावली के तहत मेधा सूची मैट्रिक, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन एवं प्रशिक्षण तथा पात्रता परीक्षा में प्राप्त अंकों के वेटेज के आधार पर बनती थी, लेकिन नई नियमावली में भी लगभग वही व्यवस्था बनी रहेगी और मेधा अंक के आधार पर आयोग मेधा सूची बनाएगा। इसको आपको क्या फ़ायदा होगा वो भी जान लीजिए। बता दें कि आवेदकों को एक आवेदन देना होगा। केंद्रीयकृत और ऑनलाइन आवेदन लेने की व्यवस्था भी अब कर दी गई है, जबकि उनके उम्मीदवार दिए गए विकल्पों के अनुसार सभी जगह होगी। इससे उनके धन एवं श्रम की भी बचत होगी। नई व्यवस्था में प्रस्तावित आयोग चयन करेगा। नियुक्ति पत्र जिला प्रशासन को दिया जाएगा। बता दें आपको कि पुराने नियोजन नियमावली के तहत एक चरण के नियोजन में ढाई से तीन साल लग रहे थे। इसके बाद भी बड़ी संख्या में पद रिक्त रह जा रही थी, तो वहीं नियोजन में कई तरह की गड़बड़ियों की शिकायत भी आ रही थी। तो बता दें आपको कि जल्द ही 7वें चरण की नियुक्ति होने जा रही है। वर्ष 2023 नियुक्ति का वर्ष होने वाला है। कोई अभ्यर्थी घबराए नहीं, महीना भर के अंदर नियोजन नियमावली आपके बीच आ जाएगी। जिला प्रशासन के नेतृत्व में बहाली की जाएगी, किसी गड़बड़ी की कोई गुंजाइश नहीं होगी। तो बता दें आपको कि अब आयोग करेगा 7वें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति।